फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल cric11 prediction में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं West Indies versus New Zealand third और आखिरी टी ट्वेंटी I का मुकाबला खेला जाएगा। तीन मैचों की श्रृंखला खेले जाने वाली थी, जिसमें से दो जीरो से यहाँ पे ऑलरेडी न्यूजीलैंड की टीम ने सीरीज वॉन कर चुका है। ठीक है, पिछला भी सीरीज यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ की टीम हार गई थी इंडिया से, अब यहाँ पे न्यूजीलैंड से हार गई है। ठीक, तो सीरीज तो ऑलरेडी ये हार ही चुकी है, तो ऐसे में हो सकता है कि बेंच पे कुछ प्लेयर बैठे हैं उनको मतलब परखने की कोशिश की जाएगी, वर्ल्ड टी ट्वेंटी के लिए तैयार किया जाएगा। तो ऐसे में क्या कुछ चेंजेस हो सकता है, और न्यूजीलैंड की टीम भी सीरीज जीत चुकी है तो ये भी हो सकता है चेंजेस करे। तो अच्छे से हम लोग पूरे बात करेंगे वीडियो में कि दोनों टीमों में क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन और क्या कुछ चेंजेस हो सकता है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम वीडियो की स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले दोस्तों बता दूं, देखो ये telegram का चैनल है, प्लीज़ यहाँ पे आप लोग जरूर ज्वाइन हो जाना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट बॉक्स में चल जाना, लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू आप लोग आ सकते हो। बाय the way किसी रीजन से लिंक वर्क नहीं करता तो क्रिक टू फाइव एट जीरो लिख कर आप लोग मुझे सर्च कर लेना। बाकी जैसे दोस्तों आप लोग यहाँ पे आना, सबसे पहले पिन मैसेज पे क्लिक करना और पिन मैसेज में आप देख लेना छः जून का मैसेज कोई पिन किया हुआ है कि नहीं। अगर गाइस छः जून का मैसेज होगा तो मतलब आप लोग रियल जगह पे आए हो, नहीं तो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मेरे नाम से फेक चैनल वगैरह क्रिएट किया हुआ है जहाँ पे वो पेड टीम वगैरह देते हैं, और मैं कभी भी पेड टीम को प्रमोट करता नहीं हूँ। ठीक हो, तो होप आप लोग समझ रहे होगे। बाकी कम सब्सक्राइबर दिख रहे हैं तो मैं बता देता हूँ हर वीडियो में अपने कि जब ठंडी में बिग बैश लीग चल रही थी तो यहाँ पे स्ट्राइक आई थी ड्रीम इलेवन की वजह से, तो उसमें चैनल डिलीट हो गया था। बट होप आप लोग समझोगे और यहाँ पर ज्वाइन आप हो सकते हो। आपके आते आते क्या मालूम या और घट भी सकते हैं या फिर बढ़ भी सकते हैं। बाकी आप लोग खुद यहाँ पर ज्वाइन होना, आप लोगों को अच्छा लगेगा तो आप लोग यहाँ पर ज़रूर रह सकते हो। तो चलिए फाइनली हम लोग वीडियो को यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। ये खेला जाएगा गाइस तीसरा टी ट्वेंटी I का मुकाबला, ठीक है, वेन्यू वही रहने वाला है। और बता दूं थर्ड टी ट्वेंटी पंद्रह अगस्त को और रात के बारह बजे अपने भारत टाइम अनुसार ये मुकाबला होगा। Venue Sabine Park Kingston Jamaica का रहने वाला है, ठीक है। पिच रिपोर्ट बता दूं गाइस, देखिए बैलेंसिंग विकेट रहने वाली है, बैट्समैन बॉलर दोनों यहाँ पे अच्छा करते हुए दिख जाएंगे। अब पिछले मुकाबले में हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम ने काफ़ी अच्छा खासा स्कोर लगा दिया था, वहीं सामने वाली टीम वेस्ट इंडीज़ को अलाउड भी कर दिया था। तो ऐसे में आप यही इसमें मान के चलो कि बैट्समैन अगर अच्छा करते हैं तो बॉलर भी अच्छा खासा करते हुए दिख जाएंगे। हेड टू हेड की बात करते हैं तो टोटल अट्ठारह मुकाबले खेले जा चुके हैं। न्यूजीलैंड की टीम ने ग्यारह मुकाबले वोन किए, वहीं वेस्ट इंडीज़ की टीम ने महज पाँच ही मुकाबले वोन किए और दो मुकाबला नो रिजल्ट रहा है। यहाँ पे तीसरा ओडीआई मुकाबला, सॉरी टी ट्वेंटी का मुकाबला चाहेगी वेस्ट इंडीज़ की टीम कि यहाँ पे जीत के सीरीज में बनी रहे। बाकी बात करते हैं इस ग्राउंड पे कुछ टी ट्वेंटी I के मुकाबले खेले गए हैं, उसमें क्या कुछ होता है। तो देखिए पांच मुकाबले टोटल खेले जा चुके हैं, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने तीन मुकाबले वोन किया, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने भी दो मुकाबले वोन किया। तो ज़्यादा मुकाबले खेले नहीं गए तो ज़्यादा कुछ यहाँ से तो निकल के आ नहीं रहा है। तो अभी हम लोग कुछ डोमेस्टिक का रिकॉर्ड देखेंगे, तो वीडियो में आप लोग बने रहिए। बाकी average first inning score international के एक सौ चौंतीस है, हाईएस्ट स्कोर जो कि इंडिया की टीम ने एक सौ नब्बे रन छः विकेट को नुकसान पर बनाया था, जो कि गाइस पिछले मुकाबले में यहाँ पे टूट चुका है, जो कि न्यूजीलैंड की टीम ने हाईएस्ट स्कोर लगा दिया था दो सौ पंद्रह रन पाँच विकेट के नुकसान पे, तो इंडिया का उससे पहले था। बाकी लोएस्ट स्कोर खुद वेस्ट इंडीज़ का ये छियानवे रन बनाई थी, महज नौ विकेट अपने गंवा दी थी। स्कोरिंग पैटर्न पर अगर नजर डालते हैं तो क्या कुछ होता है, तो यहाँ से देखिएगा तो डेढ़ सौ से कम दो बार स्कोर बना है, डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर के बीच में आज तक स्कोरिंग नहीं हुआ है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में भी एक बार स्कोर हुआ है और एक सौ नब्बे से ज़्यादा यहाँ पे दो बार स्कोर हुआ है। तो ज़्यादा यहाँ से देखिए, यहाँ से भी कुछ निकल के आ नहीं रहा है क्योंकि मैचेस काफ़ी कम खेले गए हैं। या तो आप डेढ़ सौ से कम मानना या तो फिर एक सौ नब्बे से ज़्यादा मानना। तो अभी हम लोग डोमेस्टिक का कुछ रिकॉर्ड देख लेते हैं। आइए यहाँ पर देखिए, डोमेस्टिक में टोटल 26 मुकाबले खेले गए हैं। इसमें हुआ यह कि बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने 14 मुकाबले, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने भी 12 मुकाबले वोन किए हैं। यार फिर से यहाँ पे मसला फंस जा रहा है, फिर से यहाँ पे समझ जाओगे एकदम लेवल पे ही मुकाबला आ जा रहा है। तो एवरेज इनिंग अगर डोमेस्टिक में देखते हैं तो एक सौ इकसठ है और हाईएस्ट दो सौ सड़सठ या ट्रिनबागो नाइट राइडर्स की टीम ने बनाया था और लोवेस्ट यहाँ पे पचहत्तर रन दस मतलब बना के ऑल आउट हो गई थी संत किट्स नेवन पेट्रियट्स की टीम। और यहाँ पे अगर स्कोरिंग पैटर्न हम लोग देखते हैं तो देखिएगा तो डेढ़ सौ से कम ग्यारह बार स्कोर बना, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में तीन बार स्कोर बना है और एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में आठ बार स्कोर बना और बाकी एक सौ नब्बे से ज़्यादा चार बार स्कोर बना है। तो मेरे ख्याल से देखिएगा आप लोग इंटरनेशनल में एक सौ साठ से लेकर एक सौ नब्बे के समथिंग स्कोर मान के चल सकते हो, इतना बनना चाहिए, ईजिली बनना चाहिए। दोनों टीमों में अच्छी खासी बैटिंग भी है, भले से वेस्ट इंडीज़ की टीम नहीं जीत पा रही तो क्या हुआ गाइस, नौ नंबर तक बैटिंग है, ठीक है, मतलब नौ नंबर तक इनके पूरे बैट्समैन एक प्रमुख बैट्समैन खेल रहे हैं, तो कभी भी बड़ा स्कोर आता हुआ दिख सकता है। बाकी कुछ रिसेंट के मुकाबले खेले गए इस ग्राउंड में, तो देखते हैं वहाँ क्या कुछ परफॉर्मेंस होता है। पिछला दो मुकाबला मैं यहाँ पे ऐड नहीं किया, आप लोग चाहोगे तो वो वैसे भी जाके क्रिक बस पे देख सकते हो। देख लेना यहाँ पे एक नौ जुलाई दो हज़ार सत्रह का मुकाबला हुआ है इंडिया वेस्ट इंडीज़ के बीच में। इंडिया की टीम एक सौ नब्बे रन छह विकेट के नुकसान पे बनाई थी, यही जो कि हाईएस्ट स्कोर भी था अभी कुछ दिन पहले। और यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ की टीम एक सौ चौरानवे बनाकर इसको चेज भी कर गई थी, तो नौ विकेट से ये मुकाबला जीत गई थी। बाकी यहाँ पे देखिए एक और मुकाबला दो हज़ार चौदह को खेला गया था वेस्ट इंडीज़ इंडिया के बीच में, बहुत पहले की बात है, छियानवे रन नौ विकेट के नुकसान पर, जो कि लोएस्ट स्कोर इस ग्राउंड का ये बनाई थी यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ की टीम, जो कि आयरलैंड की टीम इसको भी चेज नहीं कर पाई थी यार, ग्यारह रनों से ये मुकाबला वेस्ट इंडीज़ की टीम वोन कर गई थी। एक और मुकाबला खेला गया था यहाँ पे देखिए दो हज़ार चौदह में उन्नीस तारीख को, उन्नीस फरवरी को ये वेस्ट इंडीज़ आयरलैंड के बीच में एक सौ सोलह रन आठ विकेट के नुकसान पे वेस्ट इंडीज़ की टीम बनाई थी। आयरलैंड की टीम इसको चेज कर गई थी, छः विकेट से ये मुकाबला जीत गई थी। अगर गाइस एक ये मुकाबला छोड़ दिया जाए तो यहाँ पे देखिएगा तो लोवेस्ट स्कोर बन रहा है और विकेट भी देखिएगा तो अच्छा खासा आप लोगों को देखते हुआ मिल जाएगा। बाकी बात करते हैं वेस्ट इंडीज की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है with recent match score card के साथ। तो यहाँ पे पिछले मुकाबले में काइल मेयर्स के साथ शमरा ब्रुक्स ओपनिंग करने आए थे। देखिए काइल मेयर्स का क्या है, बैटिंग से बिल्कुल फ्लॉप चल रहे हैं, लेकिन कभी भी बड़ी पारी खेल सकते हैं, बड़ी का मतलब साठ सत्तर रन इजिली बना सकते हैं बहुत ही तेज स्ट्राइक रेट से। बाकी कुछ ओवर की बॉलिंग ये कर दे रहे हैं और स्टार्टिंग का ओवर यही लेकर आ रहे हैं, इनकी खासियत ये है। बाकी शमरा ब्रुक्स सात रनों का स्कोर किया थे, उससे पहले इकतालीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था। बाकी निकोलस पूरन का देखिए यहाँ से कप्तान है, कप्तानी वाली पारी खेल नहीं रहे हैं, एक रन मैच ये बना पाए थे। बाकी डिवन थॉनवस भी एक ही रन बना पाए थे। उसके बाद शिमरन हेटमायर चौदह रनों का स्कोर इन्होंने किया था। तो यहाँ से दोस्तों आप अगर देखोगे टॉप फाइव इनका बिल्कुल ही फ्लॉप था, यही कारण है टीम इनका अच्छी नहीं कर पा रही है। बाकी बैटिंग अच्छी खासी है। जैसन होल्डर देखिए बैटिंग करने आए थे, ग्यारह रन का स्कोर ये कर पाए थे, बॉलिंग से विकेटलेस चले गए थे। रोवमैन पॉवेल जो कि टीम के वाइस कैप्टन है, अभी देखिए सात नंबर पर रोवमैन पॉवेल खेल रहे हैं, इन तक भी बैटिंग है, इक्कीस रनों का स्कोर ये कर पाए थे। रोमारियो शेफर्ड अट्ठारह रन करे थे, प्लस बॉलिंग से एक विकेट ये निकाले थे। ओडेन स्मिथ जो कि पहले मुकाबले में अभी अच्छा परफॉर्मेंस किया था और दूसरे मुकाबले में नौ रन के साथ एक विकेट निकाले थे। ओबेड मकोई को गाइस तीन विकेट मिल गया था, हेडन वेल्स जूनियर यहाँ पे विकेटलेस चले गए थे। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे बैटिंग दिखाऊं तो आप लोग देख सकते हो काइल मेयर से लेकर ओडेन स्मिथ तक पूरी बैटिंग है, मतलब नौ बल्लेबाज खेल रहे हैं फिर भी टीम नहीं जीत पा रही है। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मतलब सोचने वाली बात है। इनके तरफ से बात करते हैं कौन सा बॉलर ओपनिंग और डेथ में बॉलिंग करने के लिए जाना जाता है। तो देखिए काइल मेयर्स आ रहे हैं फिलहाल, पिछले दो मुकाबले में यही पहला ओवर लेकर आ रहे हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ the chances में आप होल्डर ओबेड मकॉय को मान सकते हो। बाकी डेथ में Holder, Odean Smith, Romario Shepherd, Obed McCoy ये सब लोग फेंकते हुए हैं, ठीक है। बाकी बॉलिंग इन्फॉर्मेशन देख सकते हो इनके तरफ से कौन सा बॉलर कितने ओवर की बॉलिंग करता है। जो अच्छी खासी ओवर डालते हैं वो होल्डर हैं, ओबेड मकॉय हैं। बाकी यहाँ से हेडन वॉल्स जूनियर को मान सकते हो, जो कि शेयरिंग करेंगे काइल मेयर्स से, वो या तो रोमारियो शेफर्ड हो सकते हैं, ओडेन स्मिथ हो सकते हैं, यही हो सकता है इन्हीं का ओवर एक दो ओवर कटे तो काइल मेयर्स यहाँ पे डालेंगे। बाकी बात करते हैं दोस्तों क्या कुछ न्यूजीलैंड की यहाँ पे पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है विथ रिसेंट स्कोर कार्ड। तो डिवन थॉमस जो कि डिवन कॉनवे ओपनिंग करने आ रहे हैं मार्टिन गप्टिल के साथ, बयालीस रनों का स्कोर पिछले मुकाबले में इन्होंने किया था, उससे पहले तैंतालीस रनों का स्कोर किया था, दोनों मुकाबले में फोर्टी प्लस का स्कोर कर चुके हैं और लगभग पचास के टी ट्वेंटी में एवरेज भी रखते हैं, बढ़िया खिलाड़ी हैं। तो उसके बाद देखिए मार्टिन गप्टिल को देख सकते हो, बीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था गाइस। इस समय देखा जाए तो थोड़ा सा Martin Guptill out of form चल रहे हैं, लेकिन खिलाड़ी अच्छे हैं तो कभी भी बड़ा स्कोर इनके बैट से आ सकता है। उसके बाद वन डाउन केन विलियमसन खेल रहे हैं जो कि टीम के कैप्टन भी हैं। और देखिए तो पिछले मुकाबले में कुछ अच्छा परफॉर्मेंस था नहीं, उससे पहले सैंतालीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था। उसके बाद गाइस ग्लेन फिलिप्स जो कि छिहत्तर रनों का गाइस स्कोर किया था, अपनी टीम में भी थे ये, बहुत कम लोग ट्राई कर रहे थे, अपनी टीम में थे और छिहत्तर रनों का स्कोर इन्होंने किया था। अच्छे खिलाड़ी, अगर इनको मौका मिला अच्छा खेलने का तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस इनके बैट से आप लोग अगेन देख सकते हो, ठीक है। डैरी मिचेल अड़तालीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था, क्योंकि देखिए टॉप ऑर्डर में से दो खिलाड़ी फ्लॉप हुए थे तो इन लोगों को बैटिंग करने का मौका मिला था, तो इन लोगों ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था। लेकिन वही अगर वेस्ट इंडीज़ की बात किया जाए तो उनके भी खिलाड़ी परफॉर्मेंस मतलब आउट हो रहे हैं, लेकिन उनका मिडल ऑर्डर परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहा है, जबकि उनके भी, भी मिडल ऑर्डर बहुत ही अच्छा है। जेम्स निसम नौ रनों का स्कोर ये कर पाए थे। माइकल ब्रेसवेल जो कि आए थे गाइस तीन विकेट निकाले थे। मिचेल सैंटनर को दोनों मुकाबले में तीन तीन विकेट मिला है। टीम सऊदी को एक विकेट मिला था, बाकी ईश सोढ़ी एक विकेट निकाले थे। ट्रेंट बोल्ट यहाँ पे विकेटलेस चले गए थे और इनके तरफ से लॉकी फर्गूसन बाहर गए थे, इन्हीं के प्लेस पे यहाँ पे माइकल ब्रेसवेल आए थे। इनके तरफ से देखिएगा तो ओपनिंग में यहाँ पे कौन बॉलिंग करता है, ट्रेंट बोल्ट के साथ टीम सऊदी मान सकते हो। देश में Trent Boult, Tim Southee, Lockie Ferguson नहीं खेले थे, लेकिन खेलेंगे तो आप इनको मान सकते हो, इस वजह से मैंने इनका नाम यहाँ पे इंक्लूड किया है। बाकी बॉलिंग इन्फॉर्मेशन आप इनके तरफ से देख सकते हो, ये ज़्यादा बॉलर यूज़ नहीं करते हैं, ये लोग ट्रेंट बोल्ट हैं, टीम सऊदी है, मिचेल सैंटनर है, चार चार ओवर की बॉलिंग करेंगे। बाकी लॉकी फर्गूसन अगर खेलते हैं तो चार ओवर ये भी मान सकते हो, ईश सोढ़ी चार चार ओवर कर रहे हैं। माइकल ब्रेसवेल पिछले मुकाबले में खेले थे तो चार ओवर इनके तरफ से भी आया था। बाकी अभी बॉलिंग की बात किया जाए तो देखो इनके तरफ से ना डेरी मिचेल और जेम्स निसम भी बॉलिंग कर सकते हैं, लेकिन अभी सारे बॉलर अगर अच्छी खासी बॉलिंग डाल रहे हैं तो फिर किसी को काट के इन लोगों को बॉलिंग नहीं मिल रहा है। अगर किसी का इकॉनमी ज़्यादा जाती है तो हो सकता है इनमें से भी कोई बॉलिंग करता हो आप लोगों को दिख सकता है। बाकी देखिए यहाँ से ओवरऑल सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड है, अगर कोई खेल लेता है इसमें से, क्योंकि ऑलरेडी सीरीज हार चुकी है, तो हो सकता है यहाँ पे कीमो पाउल बाहर बैठे इनको मौका मिल जाए, या तो फिर ब्रैंडन किंग को भी मौका मिल सकता है, अल्जारी जोसेफ है, अकील हुसैन है, तो आप लोग इन सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड देख सकते हो। वहीं यहाँ से न्यूजीलैंड के भी खिलाड़ी जैसे कि टॉम लेथम है, मैट हेनरी है, अगर इन लोगों में से भी बहुत सारे हो सकता है ऐसे खिलाड़ियों को मौका दिया जाए जो कि बेंच पे बैठे हैं और मतलब डिजर्व करते हैं खेलना। तो होप आप लोग यहाँ से सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड समझ गए होंगे। अब बात करते हैं क्या कुछ हम लोगों की ड्रीम इलेवन पे टीम बन रही है इस मुकाबले से रिलेटेड। दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन से। तो आप लोगों को देखिएगा यहाँ पे तीन ऑप्शन है जो कि खेलते हुए दिख जाएंगे, लेकिन सेफ में बात किया जाए तो फिलहाल मैंने डेवन कॉनवे को अपनी टीम में ट्राई किया। अगर ऑप्शन की बात किया जाए तो निकोलस पूरन भी है जो कि वन डाउन खेल रहे हैं और प्लेयर में एबिलिटी काफ़ी बेहतर अच्छी है, मतलब तो कभी भी बढ़िया स्कोर इनके बैट से आ सकता है। तो अभी मैं बता दूंगा आप किसके प्लेयर पे इनको ले सकते हो। फिलहाल के लिए मैं डेवन कॉनवे के साथ ही यहाँ पे जा रहा हूँ, सिर्फ एक विकेट कीपर के साथ। बैटिंग सेक्शन में आते हैं यहाँ से, तो यहाँ से मैंने ग्लेन फिलिप्स को ट्राई किया है। बाकी यहाँ से मार्टिन गप्टिल, केन विलियमसन आप लोगों को मेरी टीम में दिख जाएंगे। काइल मेयर्स पहला ओवर फेंक रहे हैं और एक से दो ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं और बैटिंग से अगर फिफ्टी का भी, भी गाइज मार सकते हैं। तो देखिए इनको आप लोग चाहो तो बिल्कुल स्मॉल लीग में चाहो तो किसी एक खिलाड़ी की जगह पे ट्राई कर सकते हो, लेकिन फिलहाल मेरी टीम में यहाँ पे नहीं फिट हो पा रहे हैं। बाकी सिमरन हेटमायर का भी ऑप्शन है। तो देखिए अब ये लोग तो सब ग्रैंड लीग की ही मुझे पिक लग रहे हैं, बाकी बहुत ही अच्छे ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं ये लोग। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन तो, तो Mitchell Santner, Michael Bracewell, Romario Shepherd, Jason Holder को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया है। आप कर ये सकते हो या तो शेफर्ड को हटाइए या तो होल्डर को हटाइए और यहाँ से ले लीजिए निकोलस पूरन को। लेकिन पूरन के पास सिर्फ बैटिंग का एडवांटेज है, हाँ विकेट कीपिंग करेंगे, लेकिन अगर बैटिंग से फ्लॉप हो जाएंगे तो फिर चांसेस कम हो जाता है पॉइंट देने का। और इन लोगों के पास एक तो बॉलिंग का एडवांटेज है प्लस डेथ में बॉलिंग का एडवांटेज है, इस वजह से मैंने अपनी टीम में इनको ट्राई किया है। अब बात करते हैं यहाँ से देखिए बॉलिंग सेक्शन से, तो ओबेड मकॉय और यहाँ से ओडेन स्मिथ और टीम सऊदी को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया। अब ये हो सकता है गाइज, अगर देखिए न्यूजीलैंड की टीम फर्स्ट बॉलिंग करेगी तो हो सकता है मैं कहीं ना कहीं से मतलब प्लेयर को बैटिंग सेक्शन में से रोटेट करके टीम यहाँ से या ट्रेंट बोल्ट और ईश सोढी को अपनी टीम में ट्राई कर सकता हूँ। देखिए ट्रेंट बोल्ट को तो कंफर्म ट्राई करूंगा because वो डेथ में बॉलिंग करेंगे, लेकिन अगर फिर से वेस्ट इंडीज़ की टीम अगर फर्स्ट बॉलिंग करती है तो हो सकता है यहाँ से ओबेड मकॉय, ओडेन स्मिथ, बाकी टीम सऊदी या फिर ईश सोढी में से किसी एक को अपनी टीम में रखूंगा, क्योंकि इनके तरफ से मुझे डेथ का बॉलर कंफर्म चाहिए ही चाहिए। तो देखिएगा अगर डेथ का बॉलर यहाँ से तो Jason Holder, Romario Shepherd, Obed McCoy और यहाँ से ओडेन स्मिथ है, चार चार ओवर कंफर्म करने वाले हैं। प्लस इन लोगों के पास तीन के पास तो बैटिंग की भी एबिलिटी है, तो इस वजह से मैंने अपनी टीम में यहाँ पे इन लोगों को ट्राई किया है। देखिए बात करते हैं कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी की, तो फिलहाल मैंने यहाँ से दिया हुआ है डेवन कॉनवे को वाइस कैप्टेंसी के तौर पर आप एम ब्रेसवेल को बना सकते हो, क्योंकि ये right arm off break bowling करने वाले हैं और सामने अच्छे खाते अच्छे खासे लेफ्ट हैंडर हैं, तो ऐसे में हो सकता है दो तीन विकेट इस मुकाबले में भी आप लोगों को ईजिली चटकाते हुए दिख सकते हैं। तो फिलहाल के लिए तो वाइस कैप्टेंसी होल्डर को मैंने दिया, लेकिन हो सकता है ये मैं चेंजेस कर दूँ और चेंजेस आप लोगों को मालूम कहाँ चलेगा, चेंजेस मालूम चल पाएगा आप लोगों को मेरे telegram के चैनल पर, तो आप लोग यहाँ से ज़रूर ज्वाइन हो जाना। बाकी होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। यहाँ जुड़ने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में चल जाना, लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू आ सकते हो। बाकी क्रिक टू फाइव एट जीरो लिख कर सर्च कर लेना आप लोग मुझे। बाकी पिंड मैसेज आना सबसे पहले देख लेना छः जून का मैसेज पिन किया हुआ है कि नहीं। तो होप आपकी वीडियो आप लोग इंजॉय की होगी। बाकी चैनल पर नए होगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर कॉल नोटिफिकेशन वाले आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना। तो आईपीएल तक गाइज एम है कि आप लोगों को अच्छा मतलब यहाँ पे बहुत ही अच्छी सब्सक्राइबर आप लोग मुझे करवा दोगे, तो होप आप लोगों से उम्मीद रहेगी गाइज। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।